अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे ब्रेड से बनने वाला एक क्विक डिज़र्ट। इसे बनाने के लिए हमने 500 सौ दूध उबलने के लिए रख दिया था और उसमें हमने दूध उबाल आने पर तीन बड़े चम्मच शक्कर डाल दी है। शक्कर की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से घटाया बढ़ा सकते हैं। और दूसरी तरफ़ हमने एक बाउल ले लिया है, उसमें दो बड़े चम्मच हमने कस्टर्ड पाउडर लिए हैं। अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर नहीं है तो आप दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं और उसे पानी की मदद से घोल बना लें। घोल बनाते टाइम ये ध्यान रखना है कि उसमें लम्स ना पड़ें और आप चाहें तो रूम टेम्परेचर पे रखे हुए दूध से भी घोल बना सकते हैं। घोल जब हमारा रेडी हो जाएगा तब हम दूध जो उबल रहा था उसकी फ्लेम को लो कर देंगे और इस घोल को उसमें एक हाथ से डालेंगे और दूसरे हाथ से उसे लगातार चलाते रहेंगे जिससे कि उसमें लम्स ना आए और उसकी फ्लेम को लो ही रखेंगे। और जब अच्छे से दूध और कस्टर्ड आपस में मिक्स हो जाएगा तब फ्लेम को मीडियम टू हाई कर लेंगे और उसे हाई फ्लेम पर उबलने देंगे। और इसकी कंसिस्टेंसी ना ही ज़्यादा रनी होगी और ना ही ज़्यादा थिक। ये देखिए चम्मच पे इस तरह की कोटिंग होनी चाहिए। अब ये एकदम परफेक्ट कस्टर्ड बनकर तैयार हो गया। इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। दूसरी तरफ़ हमने एक पैन में दो कप दूध ले लिया है और उस दूध में हमने एक सौ ग्राम तक खोया डाल दिया है। अगर आपके पास खोया नहीं है, तब आप मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दो बड़े चम्मच डालकर उसे अच्छी तरह से इस तरह से पकाना है। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल रबड़ी जैसी होनी चाहिए, थिक, और इसे लगातार चलाना है। जब ये अच्छे से उबलने लगेगा, थिक होने लगेगा, तभी इसमें हमने आधा चम्मच शक्कर डाल दिया है। शक्कर यहाँ भी आप अपनी टेस्ट के हिसाब से घटाया बढ़ा सकते हैं। ये देखिए अच्छे से हमारा ये रबड़ी बनकर तैयार हो गया है और इसका दूध देखिए रिड्यूस होने लगा है। अब इसकी फ्लेम को बंद कर देंगे, उसे रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। उधर हमने ब्रेड की स्लाइस ले लिया है और उनके किनारों को कट कर लिया है और उस पर हमने ये जो रबड़ी बनाई है खोए की, ये अच्छी तरह से ब्रेड की स्लाइस पर स्प्रेड कर देंगे। चारों तरफ़ अच्छे से लगा देंगे और दूसरे ब्रेड की स्लाइस को इसके ऊपर रखकर इसे ट्रायंगल शेप में कट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे स्क्वायर शेप भी दे सकते हैं। और इस पर जो हमने कस्टर्ड बनाया था वो पोर कर देंगे और बारीक कटे हुए काजू, बादाम और अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स आप इस पर डाल सकते हैं। चाहे तो आप टूटी फ्रूटी से भी इसे गार्निश कर सकते हैं और बच्चों को टूटी फ्रूटी बहुत पसंद होता है। और अच्छे से इसे उसी ट्रे में असेंबल करना है जिसमें हमें इसे सर्व करना हो। और इसी तरह हमने अपने सारे ब्रेड पे ये मिक्सचर लगाया और उसे कट किया और उसी ट्रे में ट्रांसफ़र कर दिया। ऊपर से कस्टर्ड डालकर और काजू बादाम से गार्निश कर दिया है। इसे खाने से तीन चार घंटे पहले बना लेना है और फ्रिज में रख देना है। जब ये ठंडा होता है, बिल्कुल चिल्ड, तभी खाने में मज़ा आता है। और ये बहुत ही डिलीशियस और यम्मी डेज़र्ट होता है। आप लोग एक बार इसे ज़रूर बनाएँ और अपना फीडबैक मुझे दें। यकीन मानिए, आप लोग इस डेज़र्ट को खाएँगे तो सोचेंगे पहले क्यों नहीं बना लिया। ये बहुत ही अच्छा डेज़र्ट और टेस्टी बनता है और झटपट बन जाता है। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।